तो मुझे पूरे 24 फोर आवर्स कंप्लीट हो चुके हैं और ये मेरा फेस है। ये मेरे फेस के तीन पार्ट हुए, फर्स्ट, सेकंड और ये थर्ड। क्या आपको इन तीनों, ये जो फेस के तीन पार्ट है, इनमें कोई डिफरेंस नज़र आ रहा है? मुझे तो कोई डिफरेंस नज़र नहीं आ रहा, ना तो सॉफ्टन में, ना ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स में, ना फिर कोई शाइन में, ना कोई टैन में, मुझे कोई डिफरेंस नज़र नहीं आ रहा है। जबकि इन दोनों के कंपैरिजन में ये वाला पार्ट सभी लोगों का थोड़ा सा थोड़ा सा डार्क होता है, हमारा ये वाला पार्ट क्लीन होता है इसके कंपैरिजन में। ये ज़्यादातर सभी लोगों के साथ होता है जहाँ तक मुझे पता है। मेरे तो है बिल्कुल डिफरेंस है मेरे। लेकिन जो मैंने कल एक छोटा सा शॉर्ट बनाया था, मैं आप लोगों के साथ एक शेयर करती हूँ, छोटा सा एप्लीकेशन शेयर करती हूँ, जो कि मैंने तीन peeling solution, the DermaCo का peeling solution, pilgrim का peeling solution और minimalist का peeling solution अपने पूरे फेस पे अप्लाई किया था, तीनों पार्ट पे अप्लाई किया था अपने फेस के पे, और एक टाइम में मैंने अप्लाई किया था। और तीनों का जो ड्यूरेशन टाइम था वो वही था जो कि होता है हमेशा दस मिनट का, और आठ से दस मिनट होना चाहिए, इतना ही मेरा था। तो मैंने किया क्या, मैंने एक peeling solution लिया। तो यहाँ पर जो मेरा फर्स्ट नंबर का स्टेप था वो मेरा, मैंने यहाँ पर अपने फेस पे minimalist का peeling solution यूज़ किया। क्यों? क्योंकि minimalist मेरा फेवरेट है। तो मैंने जो फर्स्ट नंबर दिया वो minimalist को दिया, तो मेरा ये वाला एरिया minimalist का था। यहाँ वाला जो मेरा एरिया था फेस का वो मैंने pilgrim का peeling solution अपने फेस पे अप्लाई किया इस जगह पे। ये पूरा जो एरिया है मेरा यहाँ तक का, ये मेरा peeling solution pilgrim है। और ये जो फॉरहेड का एरिया है, यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो फॉरहेड का एरिया है, इस पे मैंने जो यूज़ किया वो मैंने the DermaCo का peeling solution यूज़ किया है। अच्छा, बर्निंग की बात करूँ तो इस एरिया में बर्निंग है, इस एरिया में बर्निंग है और इस एरिया में बिल्कुल भी बर्निंग नहीं है। जब मैंने pilgrim का first peeling solution first time try किया था तब भी इस वाले एरिया में कोई बर्निंग नहीं हुआ था और अभी भी इस वाले एरिया में कोई बर्निंग नहीं हुआ है। अब बात है कि आप peeling solution पे इतने सारे वीडियोस बना चुके हो, फिर ये क्यों? ये मुझे आप लोगों का एक कन्फ्यूज़न था वो क्लियर करना था, प्लस मेरा भी एक छोटा सा डाउट था वो क्लियर करना था। मुझसे अक्सर पूछा गया है जब मैंने minimalist का और डी डर्मा का peeling solution पे वीडियो बनाया तब मुझसे पूछा गया कि इन दोनों में से बेस्ट कौन है, आपको क्या लगता है कि कौन सा ज़्यादा बेस्ट है। फिर मुझसे पूछा गया कि pilgrim वाला जो अभी मैंने अभी कुछ टाइम पहले pilgrim का मैंने कहा, जैसे मैंने इसकी थ्री फोर सिटिंग्स ले ली हैं, उसके बाद मैंने उस पर वीडियो बनाया, तो जब मैंने pilgrim पे बनाया तब मुझसे पूछा गया कि आपने pilgrim का यूज़ किया तो अब कौन सा बेस्ट है। इसको बेस्ट है बताना एक्चुअल में सीरियसली एक बहुत बड़ी बात है। जब कोई आप अच्छा ब्रांड यूज़ करते हैं ना, तो आप एक दो दिन में मैंने कहा आप डिसाइड कर लेते हैं ये ब्रांड बहुत अच्छा है, ये ब्रांड अच्छा नहीं है। जबकि कोई भी प्रोडक्ट को, कोई भी केमिकल को, कोई भी एसिड को एक्चुअल में अगर आपको रिजल्ट्स देखने हैं तो आप फोर टू फाइव वीक्स उसको कंटिन्यू यूज़ करो, उसके बाद आपको पता चलेगा कि एक्चुअल में इसके रिजल्ट्स अच्छे हैं नहीं हैं, ये आपके लिए अच्छा है नहीं है। ये तो मेरा मानना है।
अब बात करती हूँ इन तीनों में से बेस्ट कौन सा है, ये बताना मेरे लिए भी बहुत ज़्यादा मुश्किल था। हाँ, लेकिन अगर जिनकी स्किन सेंसिटिव है उन लोगों को मैं सिर्फ इतना सा सजेस्ट कर सकती हूँ कि आप लोग प्लीज़ pilgrim ट्राई करो। pilgrim क्यों ट्राई करो? मे-, मेरी ऑयली स्किन है, मैं minimalist यूज़ करती हूँ, दी डर्मा यूज़ करती हूँ। मैंने अक्सर देखा है मुझे, अ, ईचिंग होता है और minimalist वाले पार्ट में तो मुझे फेस को वॉश करने के बाद भी पंद्रह बीस मिनट थोड़ा सा ईचिंग रहता है, थोड़ा सा खुजली रहता है, थोड़ा सा बर्निंग रहता है, लेकिन कोई नुकसान नहीं होता है स्किन को। तो अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो आप लोग pilgrim यूज़ करो, क्योंकि pilgrim से मुझे तो बिल्कुल बर्निंग नहीं होता है, ये चीज़ है। बाकी हाँ, minimalist हो, दी डर्मा हो, चाहे pilgrim हो, आप कोई भी ट्राई करो, सबसे पहले पेस्टर ज़रूर लो, अगर कोई प्रॉब्लम नहीं हो रहा उसके बाद यूज़ करो। अब बात है, दो हफ्ते मैंने minimalist यूज़ कर लिया, दो हफ्ते मैंने pilgrim यूज़ कर लिया, दो हफ्ते मैंने दी डर्मा यूज़ कर लिया। बेस्ट कौन सा है कैसे पता चलेगा, क्योंकि तीनों से कोई रिएक्शन नहीं हुआ, कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ, कुछ अलग से नहीं निकल के आया, कोई ऐसा भी नहीं कि स्किन थर्टी कॉम्प्लेक्शन था वो टू हंड्रेड हो गया, वैसा वैसा कुछ भी नहीं हुआ है। तो फिर डिफरेंस क्या था? तो ये डिफरेंस देखने के लिए मुझे एक टाइम पे मैंने तीनों का एप्लीकेशन किया। तो वो एप्लीकेशन क्या था, पहले ये था, सॉरी पहले ये था, फिर ये था, फिर ये था। तो मैंने तीनों, अ, जो केमिकल थे उनको अपने फेस पे लगाया। लगाने के बाद मैंने क्या किया, मैंने उनको दस मिनट के लिए छोड़ा। दस मिनट को छोड़ने के बाद मैंने अपने फेस को वॉश किया। सीरियसली अगर किसी चीज़ का आपको कंपेयर करना हो या आपको किसी चीज़ को समझना हो ना कि एक्चुअल में किसमें क्या ज़्यादा है किसमें क्या कम है, तो मैं कह रही हूँ कि वन टाइम में उसका एप्लीकेशन कर लेना चाहिए, क्योंकि इससे आप लोग बहुत ईजीली पता लगा सकते हो कि वो आपकी स्किन के लिए कैसा है, कैसा जा रहा है, अच्छा है नहीं है। वो वाली चीज़ मुझे महसूस हुई जब मैंने उसको अप्लाई किया। तो मैंने सबसे पहले ये वाला पार्ट तो पूरे टाइम वॉश से पहले, एप्लीकेशन के दौरान, वॉश के बाद और मॉइस्चराइज़र के बाद, कुछ नहीं, रिजल्ट्स नहीं, वैसे कुछ नहीं, ना बर्निंग ना ईचिंग ना कुछ ना कुछ, कुछ भी नहीं। सबसे पहले मुझे बर्निंग शुरू हुई, जबकि, अ, जो the DermaCo है उसमें थर्टी परसेंट ए एच है, लेकिन मुझे minimalist से सबसे पहले बर्निंग शुरू हुई इस वाले पार्ट में। उसके बाद मुझे बर्निंग शुरू हुई तीन, तीन मिनट के आसपास आई थिंक इस वाले पार्ट में। फिर ये कंटिन्यू रही मुझे। उसके बाद दस मिनट कंप्लीट हुए। दस मिनट के बाद जब मैंने फेस को वॉश किया, मैंने पहले इसको टच करके देखा, बिल्कुल स्मूथ था। फिर मैंने इसको टच करके देखा, ये भी बिल्कुल स्मूथ था, ये भी स्मूथ था और ये भी स्मूथ था। मतलब मुझे ये नहीं पता चल रहा था कि मैंने अभी कोई अलग केमिकल, एक फेस के ऊपर मैंने एक टाइम में तीन अलग-अलग केमिकल ट्राई किया, ऐसे मुझे कोई फीलिंग नहीं आ रही थी और कसम से ऐसा कुछ मुझे लग भी नहीं रहा था। तो मेरी स्किन का अगर मैं स्मूथ की बात करूँ तो तीनों का टेक्सचर बिल्कुल स्मूथ था, कोई प्रॉब्लम नहीं थी, कहीं से कोई दरदरा नहीं था, कहीं से कुछ ज़्यादा नहीं था। एक चीज़ थी सिर्फ ये वाला जो मेरा पार्ट था इसमें, अ, जब मैंने peeling शुरू करी और peeling शुरू करने के बाद जब मैंने फेस को वॉश कर लिया, फिर मैंने pilgrim का the DermaCo का जो सॉरी pilgrim का जो मेरा हाइलुरोनिक एसिड का मॉइस्चराइज़र था मैंने अपने फेस पे अप्लाई किया। यहाँ पे भी मुझे बर्निंग फील नहीं हो रहा था मॉइस्चराइज़र के बाद, यहाँ पे भी नहीं हो रहा था, लेकिन ये वाला एरिया तो आई थिंक मुझे पूरे पंद्रह बीस मिनट तक इरिटेट कर रहा था, थोड़ा सा ईचिंग हो रहा था, थोड़ा सा बर्निंग हो रहा था, लेकिन ना कोई रेडनेस हुआ, ना कोई एक्ने हुआ, ना कोई पिंपल हुआ, ना कोई रैशेज आए, कोई प्रॉब्लम नहीं थी। तो मैंने हमेशा से कहा है कि अगर मैं प्रोडक्ट्स की और अगर मैं ब्रांड की बात करूँगी तो जो मेरा फेथ है, मतलब जो मेरा फेवरेट है, pilgrim बहुत अच्छा ब्रांड है, the DermaCo बहुत अच्छा ब्रांड है, सारे ब्रांड्स अपने में बहुत अच्छे हैं और कुछ लोगों की स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। मेरी स्किन के लिए जो मेरा फेवरेट है वो तब भी minimalist था जब मैंने फर्स्ट अपना एक्सफोलिएशन चूज़ किया था, और मेरे लिए आज भी मेरा फेवरेट minimalist ही है क्योंकि वो सीरियसली मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, उसके प्रोडक्ट मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। तो हाँ, मुझे थोड़ा सा इरिटेट करता है, मुझे थोड़ा सा बर्निंग करता है, लेकिन उसने मुझे कभी कोई नुकसान नहीं पहुँचाया। थोड़ा सा ईचिंग केमिकल है, अगर 25% ए एच है तो वो आपको इरिटेट तो करेगा, अगर 2% बी एच है तो वो आपको इरिटेट तो करेगा, इरिटेट तो करेगा। केमिकल pilgrim क्यों इरिटेट नहीं करता, मेरे पास इसका कोई जवाब नहीं है कि मैं इस, मेरे पास इसका कोई एक जवाब हो कि मैं आपको ये जवाब दूँ कि pilgrim इसलिए आपको इरिटेट नहीं करता। pilgrim मुझे नहीं पता क्यों इरिटेट नहीं करता, लेकिन minimalist इरिटेट करता है मुझे थोड़ा सा, लेकिन मुझे उसके रिजल्ट सीरियसली बहुत पसंद है, उसके सारे प्रोडक्ट्स के मुझे रिजल्ट्स बहुत पसंद है। तो जैसे कि मैंने इसका एक छोटा सा शॉर्ट कल अपलोड किया था, मैंने अभी आप लोगों के साथ शेयर भी करा, मैं डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक शेयर कर दूंगी आप लोगों को। और साथ ही इसका एक चीज़ और है कि आ, ये जो ब्रांड है minimalist, ये मेरी पसंद है, ज़रूरी नहीं है आपको भी पसंद आए, लेकिन मैं आपको कहूँगी एक बार आप minimalist ट्राई करें। अगर आप कोई सीरम चूज़ करना चाहते हैं, अगर आप कोई एक्सफोलिएशन चूज़ करना चाहते हैं, तो बिल्कुल आप लोग minimalist की तरफ जा सकते हैं। तो जिन्होंने मुझसे पूछा था कि इनमें से बेस्ट कौन से हैं, ये सारे बेस्ट हैं, लेकिन जिनकी स्किन कोई भी प्रोडक्ट से बहुत जल्दी इरिटेट हो जाती है उनको मैं pilgrim सजेस्ट करूँगी। लेकिन जिनको लगता है हमारी स्किन में बहुत ज़्यादा टैन है, हमारी स्किन कोई भी आ, कोई भी ग्लाइको हुआ, ट्रेटिनोइन हुआ, हमारी स्किन बहुत ईजीली हमारी स्किन टॉलरेट कर लेती है, आपको आदत है टॉलरेट करने की, तो फिर मैं आपको कहूँगी आप minimalist या दी डर्मा में से कोई एक चूज़ कर सकते हैं। और मेरे फेवरेट की बात करो तो मेरा फेवरेट अभी भी minimalist है। अगर मैं ये बात करूँ कि इनमें से किसी में कोई डिफरेंस है या किसी के रिजल्ट ज़्यादा हैं किसी के रिजल्ट्स कम है, नहीं भाई, ऐसा कुछ भी मुझे नहीं लगा कि किसी के रिजल्ट ज़्यादा हैं किसी के रिजल्ट्स कम है, सबके रिजल्ट्स इक्वल हैं मेरे अकॉर्डिंग तो इक्वल हैं, कुछ भी ज़्यादा कम नहीं है। बाकी आपके सामने है, मुझे तो ऐसा कुछ नहीं लग रहा कि कुछ ज़्यादा है कुछ कम है, सब कुछ बराबर है, मेरे हिसाब से बराबर है। बाकी हाँ, अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर आप लोग मेरे चैनल में नए हैं तो। और अगर आप लोगों को अपना कोई एक्सफोलिएटर चूज़ करना है, अगर स्किन में कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, माइल्ड एक्ने है, ब्लैमिश है या फिर लूजपन है या फिर पिगमेंटेशन है या फिर मेलाज्मा, ऐसा अगर कोई प्रॉब्लम है, डार्क स्पॉट्स हैं, एज स्पॉट्स हैं, अगर ये सब शुरुआती है, अगर आप 18 प्लस से अपने लिए कोई बेस्ट केमिकल एक्सफोलिएटर चूज़ करना चाहते हैं, फिजिकल तो मैं सजेस्ट करती ही नहीं हूँ, मैं फिजिकल एक्सफोलिएटर पे कोई वीडियोस बनाती भी नहीं हूँ। तो अगर आपको कोई बेस्ट एक्सफोलिएशन चूज़ करना है तो दी डर्मा में इनमें 15% भी है, तो आप 15% से शुरू कर सकते हैं, उसके बाद आप 30% या 25% या एच तक आ सकते हैं। ये सारी चीज़ें थी। और हाँ, वही कहूँगी, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो मेरे वीडियो को एक लाइक, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.